हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। आपका RRB NTPC का 12 मार्च का फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है। फर्स्ट शिफ्ट में आपके जितने भी GK plus math plus reasoning के क्वेश्चन अभी तक हमारे पास आए हैं, इस वीडियो में मैं आपको कवर कराऊंगा, तो आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहें। दोस्तों, हम आपको 100% रियल क्वेश्चन कराते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि आपको यहाँ पर हर एक शिफ्ट का एनालिसिस टाइम टू टाइम देखने को मिलता रहे। अगर आपका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होना है तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें, क्योंकि यहाँ से आपके 4 से 5 क्वेश्चन डेली रिपीट होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, क्या क्या क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं फर्स्ट शिफ्ट में। एक क्वेश्चन आया था, विश्व का सबसे बड़ा वाईफाई नेटवर्क कहाँ स्थापित हुआ है? तो दोस्तों ये हुआ है आपका पटना में। पटना आपका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा वाईफाई नेटवर्क पटना में स्थापित हुआ है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, परमाणु की संरचना की वर्तमान अवधारणा किस वैज्ञानिक द्वारा दी गई है? तो ये नील्स बोर के द्वारा दी गई है। परमाणु संरचना की वर्तमान अवधारणा आपका राइट आंसर था नील्स बोर। एक क्वेश्चन था, हाल ही में किस बैंक ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना शुरू की है? तो दोस्तों अभी बैंक ऑफ बड़ौदा ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना शुरू की है। आपका राइट आंसर था बैंक ऑफ बड़ौदा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, रेडियोधर्मी प्रदूषण मापने की इकाई क्या है? तो रेडियोधर्मी प्रदूषण मापने की इकाई आपकी बेकुरल। बेकुरल आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में दे रखा था। नेक्स्ट देख लेते हैं, अहमदाबाद स्थित अभय घाट किसका समाधि स्थल है? तो दोस्तों अहमदाबाद स्थित अभय घाट जो समाधि स्थल है वो है मोरारजी देसाई का। मोरारजी देसाई आपका राइट आंसर था, ऑप्शन में दे रखा था। एक क्वेश्चन था, टीवी के रिमोट में कौन सी तरंग होती है? तो अवर्तक किरणें होती है टीवी के रिमोट में, आपका राइट आंसर था अवर्तक किरणें। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, गोल्डन पेन ऑफ फ्रीडम पुरस्कार किससे संबंधित है? पत्रकारिता से संबंधित है गोल्डन पेन ऑफ फ्रीडम पुरस्कार, आपका राइट आंसर था। नेक्स्ट देख लेते हैं, परमाणु की संरचना की वर्तमान अवधारणा किस वैज्ञानिक द्वारा दी गई है? नील्स बोर के द्वारा दी गई है, आपका राइट आंसर था नील्स बोर। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, आपके लिए हेल्पफुल है, फटाफट से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से एग्जाम फॉर यू चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि आपको यहाँ पर हर एक शिफ्ट का एनालिसिस टाइम टू टाइम देखने को मिलता रहे। एक क्वेश्चन था, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये आपका शिमला में, शिमला आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में दे रखा था। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, दीपक तथा उसके पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात छह रेशो एक है, 5 वर्ष बाद यह अनुपात सात रेशो दो हो जाता है, तो पुत्र की वर्तमान आयु क्या है, ये आपको बतानी थी। तो अनुपात दे रखा है छह रेशो एक का और सात रेशो दो का, दोनों का अंतर कितने का है? एक का। एक का डिफरेंस किसके बराबर है? 5 वर्ष के। और वर्तमान में आयु का अनुपात क्या है पुत्र की? एक, तो एक गुणा पाँच यानी 5 वर्ष हो जाएगी पुत्र की वर्तमान आयु। आपका राइट आंसर था 5 वर्ष। इस टाइप से आपको क्वेश्चन सोल्व करना था। I hope आपके सॉल्यूशन में समझ में आ गया होगा।
नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, किस राज्य ने मुफ्त फसल बीमा योजना शुरू की है? तो दोस्तों अभी आंध्र प्रदेश राज्य ने मुफ्त फसल बीमा योजना शुरू की है। आपका राइट आंसर था आंध्र प्रदेश। एक क्वेश्चन था, विश्व आर्थिक मंच 2021 कहाँ आयोजित किया जाएगा? सिंगापुर में आयोजित किया जाएगा विश्व आर्थिक मंच 2021। आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन था, हाल ही में किस बैंक ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना शुरू की है? तो दोस्तों अभी बैंक ऑफ बड़ौदा ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना शुरू की है। आपका राइट आंसर था बैंक ऑफ बड़ौदा। एक क्वेश्चन आया था eleven ratio one forty three proportion fifteen ratio question mark. तो यहाँ पर आपको बताना था क्वेश्चन मार्क की जगह क्या वैल्यू आएगी। तो कैसे करना था, 11 का स्क्वायर यानी 121 और 11 इंटू टू, टू की मल्टीप्लाई करनी थी 22, अगर आप ऐड कर देते तो आपका 143 आ जाना था। अगर आप 15 का स्क्वायर यानी 225 प्लस 15 इंटू थर्टी ऐड कर दोगे तो आपका आ जाएगा 255। तो 255 आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस टाइप से आपको क्वेश्चन सोल्व करना था। I hope आपके सॉल्यूशन भी समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन था, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2019 किसे मिला? तो बजरंग पूनिया को दिया गया राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2019। आपका राइट आंसर था बजरंग पूनिया। नेक्स्ट देख लेते हैं, national institute of mental health and neuro sciences कहाँ स्थित है? बेंगलुरु में स्थित है। आपका राइट आंसर था बेंगलुरु। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, किस राज्य सरकार ने हाल ही में सैनिकों के लिए निःशुल्क बस सेवा शुरू की है? तो दोस्तों अभी राजस्थान राज्य सरकार ने जो है निःशुल्क बस सेवा शुरू की है सैनिकों के लिए। आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन था, किस सिख गुरु ने आदि ग्रंथ को सिख धर्म का पवित्र ग्रंथ संकलित किया है? आपका राइट आंसर था गुरु अर्जुन देव। गुरु अर्जुन देव ने आदि ग्रंथ को सिख धर्म का पवित्र ग्रंथ संकलित किया। आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन था, किस खेल के साथ कोक शब्द जुड़ा हुआ है? तो दोस्तों कोक शब्द जो जुड़ा हुआ है वो बोट रेसिंग के साथ जुड़ा हुआ है। बोट रेसिंग आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में दे रखा था। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, यदि पी बराबर छः, जे बराबर चार, एल बराबर आठ और एम बराबर चौबीस है तो आपको वैल्यू फाइंड करनी थी। तो एम कितना है 24 गुणा जे यानी 4, भाग करना था एल से यानी 8 से, प्लस 4 ऐड करना था जे, 8 से कट जाएगा 3 बार, 3 गुणा 4 12 और 12 में 4 जोड़ दोगे तो 16 आपका राइट आंसर था। इस टाइप से आपको क्वेश्चन सोल्व करना था। I hope आपके सॉल्यूशन में समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, साई का दाग मिटाने के लिए कौन सा अम्ल प्रयोग करते हैं? तो साई का दाग मिटाने के लिए जो अम्ल प्रयोग किया जाता है दोस्तों ऑक्सैलिक अम्ल प्रयोग किया जाता है। आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन था, कौन सा आंदोलन भारत में महात्मा गांधी जी का प्रथम आंदोलन था? तो ये था चंपारण सत्याग्रह, आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन आया था फुल फॉर्म का, डीबीएमएस की फुल फॉर्म क्या है? तो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है डीबीएमएस की फुल फॉर्म। एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, फुल फॉर्म से भी आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एक क्वेश्चन था, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में दिया था गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश। आपका राइट आंसर था सारनाथ। तो दोस्तों ये थे आपके RRB NTPC जो 12 मार्च का 1stSHIFT का पेपर हुआ है उससे रिलेटेड हमारे पास आपके ये क्वेश्चन आ पाए। मैंने इस वीडियो में आपको कवर कराया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो एग्जाम फॉर यू चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको यहाँ पर हर एक शिफ्ट का एनालिसिस टाइम टू टाइम देखने को मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।